गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आप सबका आज की ऑनलाइन होम क्लास में वेलकम है। सो, जैसा कि आप जानते हो कि हमारा जो पिछला टॉपिक वो फिनिश हो चुका है, उसको हमने डिटेल में पढ़ा है, काफ़ी दिन लगा के पढ़ा है। I hope आप सबने कंप्लीट कर लिया होगा और साथ साथ प्रैक्टिस भी करते जाइए। चलिए आज नया टॉपिक शुरू करते हैं, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस। तो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस का जो ये नया टॉपिक है इसको अच्छी तरीके से समझिए, इसके बेसिक कंसेप्ट को समझिए, क्योंकि ये अगले साल भी ट्वेल्थ में भी आपको इसको inverse as a inverse trigonometric functions पढ़ना है। सो, जब तक आपको ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस के बारे में नहीं पता होगा तब तक अगले साल फिर आपको इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस समझ नहीं आएंगी। तो इसको अच्छी तरीके से समझिए क्योंकि ये टॉपिक्स कंटिन्यू होते रहते हैं। नेक्स्ट ईयर भी ये इस साल इसकी बेस बनेगी और अगले साल आप इसको अच्छे तरीके से और कवर करोगे आप। तो चलिए ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस क्या हैं, सबसे पहले इंट्रोडक्शन लेते हैं हम। Number one, in previous class we have studied about trigonometry as the branch of mathematics which deals with angles and sides of a triangle and define trigonometric ratios, trigonometric ratios as sin theta, cos theta, tan theta, cot theta, sec theta and cosec theta. तो पिछली क्लास में आपने देखा है कि आपने ट्रिग्नोमेट्री के बारे में सुना है। ट्रिग्नोमेट्री विच डील्स, ये एक ऐसी ब्रांच है मैथमेटिक्स की, it is a branch of mathematics which deals with study of angles and sides of a triangle. तो आपने पिछले साल ट्रिग्नोमेट्री में बारे में पढ़ा था कि ये ब्रांच ऑफ मैथमेटिक्स है जो एंगल्स और साइड्स ऑफ ए ट्रायंगल से डील करती है। सो बेसिकली ट्रिग्नोमेट्री को हम क्या कहते हैं, measurement of three sides of a triangle. ये measurement of three sides of triangle का मीनिंग ये नहीं है कि आपने ट्रायंगल्स की तीन साइडों को मापना है। बेसिकली ये है कि इसकी एप्लीकेशंस में जब भी किसी चीज़ को आपने देखना है वहाँ आपने अपने दिमाग में एक ट्रायंगल को इमेजिन करना है, और जिसमें आपको एक ट्रायंगल में आपको पता है जिस तरह एक परपेंडिकुलर होगा, एक एक बेस है, एक उसके ऊपर परपेंडिकुलर है, और जो थर्ड साइड है सबसे बड़ी साइड है, इसको हाइपोटेन्यूज कहते हैं। तो जब भी हमें किसी बिल्डिंग की आ, हमें उसका डिस्टेंस तो पता होगा जहां हम खड़े होंगे, साथ में उसका एंगल ऑफ एलिवेशन हमें अगर मालूम होगा तो हम उसकी हाइट का इजीली पता लगा सकते हैं by the application of trigonometry. So trigonometry deals with the angles and sides of a triangle. और आपने पिछले साल ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज के बारे में भी पढ़ा था जिसके एंगल को हम डिग्रीज में मेजर करते हैं। तो साइन थीटा आपको पता था, परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेन्यूज, इसको याद रखिए, perpendicular by hypotenuse P M by O P, cos theta base by hypotenuse O M by O P, O M by O P, O M by hypotenuse O P, tan theta P M by O P, perpendicular by base हो गया P M by O M cot theta base by hypotenuse उल्टा करके टेन का उल्टा कॉट है O M by P M फिर कॉस का उल्टा सेक है हाइपोटेन्यूज बाय बेस होता है O P by O M और साइन थीटा का उल्टा कोसेक थीटा है, ये हाइपोटेन्यूज बाय परपेंडिकुलर वो था परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेन्यूज ये है hypotenuse by perpendicular O P by P M और इन छः टी रेशियोज को याद करने के लिए आपको फार्मूला भी पता था, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले। तो कुछ भी आप बना सकते हैं। तो पी बाय एच हो गया पहला साइन थीटा हो गया परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेन्यूज दूसरा base by hypotenuse cos theta perpendicular by base हो गया टेन थीटा फिर उल्टा उल्टा, नीचे से ऊपर बेस बाय परपेंडिकुलर हो गया आपका cot theta hypotenuse by base आपका सेक थीटा और हाइपोटेन्यूज बाय परपेंडिकुलर आपका कोसेक थीटा। तो ये छः ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज के बारे में आपने पढ़ा था। और इनमें where angle theta is measured in degrees और इन ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज में जो एंगल मेजर होता था वो डिग्रीज में होता था। अब in this topic we will further continue our study which deals with the circular functions. अब इस टॉपिक में हम अपनी स्टडी को कंटिन्यू करेंगे जो कि सर्कुलर फंक्शन से डील करती है, circular functions of real numbers. When trigonometric ratios are studied as trigonometric functions. अब ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज के बदले हमने किनको स्टडी करना है एज ट्रिग्नोमेट्रिक, इनको स्टडी करना है as trigonometric functions. And angle and angles are measured in radians, where angles are measured in radians. तो यहाँ पर where angles are measured in radians, तो ट्रिग्नोमेट्रिक जो रेशियोज थी उनमें एंगल्स को स्टडी किया जाता था एज डिग्रीज, और जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस हमने पढ़नी है इनमें एंगल्स को स्टडी किया जाता है एज रेडियंस, इन रेडियंस। तो उसमें एंगल्स को स्टडी किया था कि ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो जो थी sine theta, cos theta, tan theta, cot theta, sec theta और कोसेक थीटा, इन छह ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज को हमने जो एंगल था वो डिग्रीज में स्टडी किया था। अब ये जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस हैं इसमें जो एंगल है वो रेडियंस में स्टडी होगा, मेजर होगा। उनका एंगल मेजर होता था डिग्रीज में और ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज का एंगल डिग्रीज में मेजर था होता होता है, और ये जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस हैं इनका एंगल रेडियस में मेजर होता है। तो अब हम ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज को ही फर्दर स्टडी करेंगे एज ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस, तो सर्कुलर फंक्शंस। अब <clears throat> measurement of angles in trigonometry. So in geometry the angles are always taken in positive sense and their measure lie between 0 to 360 degree. Trigonometry में आपने देखा है जो एंगल्स हैं इनको हमेशा हमेशा पॉजिटिव एंगल्स लेते हैं, कभी नहीं हम कहते minus thirty degree minus forty degree ना, हमेशा पॉजिटिव एंगल्स लेते हैं, माइनस थर्टी नहीं कहते, माइनस सिक्सटी नहीं कहते, हमेशा एंगल्स होता है thirty degree, zero degree, thirty degree, sixty degree, ninety degree, 180 degree, 360 degree. तो एंगल्स होते हैं वो जो एंगल्स हैं उनका मेजर ज़ीरो से 360 डिग्री तक होता है, लेकिन ये सारे एंगल्स ज्योमेट्री में हम पॉजिटिव लेते हैं। क्या लेते हैं? Positive. But in trigonometry angles may be positive और negative and their measure may have any value. तो देखिए ज्योमेट्री में जो एंगल्स हैं वो हमेशा पॉजिटिव होते हैं और उनका मेजर ज़ीरो डिग्री से लेकर 360 डिग्री तक होता है। लेकिन ट्रिग्नोमेट्री में एंगल्स पॉजिटिव भी हो सकते हैं और नेगेटिव भी हो सकते हैं और उनका जो मेजर है उसकी कोई भी वैल्यू हो सकती है, ज़रूरी नहीं हो ज़ीरो से तीन सौ साठ डिग्री, इससे बड़ी भी हो सकती है। सो ज्योमेट्री में आपने जो एंगल्स देखे हैं वो हमेशा पॉजिटिव होते हैं और उनका measure zero to three sixty degree के बीच में होता है। और ट्रिग्नोमेट्री जो एंगल में जो एंगल्स होते हैं वो पॉजिटिव भी हो सकते हैं और नेगेटिव भी हो सकते हैं और उनका वैल्यू है वो कुछ भी हो सकती है। चलिए तो आगे कंटिन्यू करते हैं। अब आपने देखा जब एक लाइन, एक लाइन सेगमेंट हम लीजिए ओ एक्स, जब ये मूव करती है और एक एंगल बनाती है, ओ एक्स एक्स एक्सिस से मूव करती है और ओ पी पे पहुंचती है इसकी फाइनल डायरेक्शन, तो एक एंगल बनता है थीटा। और इसी तरह ये जो एंगल बनता है थीटा, ये पॉजिटिव एंगल होता है, क्योंकि now when the angle is.